प्रश्न जरूर उठ रहा होगा क्योंकि इसमें पूछने वाली बात क्या है? ये तो सत्य ही है कि जैसे हम कर्म करेंगे वैसा ही हमें फल भी मिलेगा लेकिन एक बार के लिए आँखें बंद करके अपने आप से यह प्रश्न कीजिए देखिएगा कि आपको इस प्रश्न का उत्तर सपष्टता से नहीं मिल पाएगा कही ना कहीं आपके मन में एक संशय जरूर होगा कि क्या यह बात सच है या जूट दोस्तों आज इस कहानी से हम समझेंगे कर्मों का खेल आखिर अच्छे कर्मों का फल अच्छा और बुरे कर्मों का फल बुरा कैसे होता है बहुत समय पहले की बात है किसी गाव में एक बहुत ही ग्यानी पंडित रहता था एक दिन वह अपने बच्पन के दोस्त से मिलने के लिए दूसरे गाव में जा रहा था उसका बहदोस्त बच्पन से ही गूंगा और एक पैर से अपाहिज था उस पंडित के गाव से उसके दोस्त का घर काफी दूर था वहाँ जाने के लिए बीच-बीच में कई सारे चोटे-चोटे गाव पढ़ते थे पंडित रास्ते में अपनी धुन में चला जा रहा था चलते-चलते उसकी मुलाकात एक व्यक्ती से होती है रास्ते में उसे एक आदमी मिलता है जो ऐसा लगता था कि वह किसी का इंतजार कर रहा था और वह भी पंडित के साथ चलने लगता है उस आदमी को देखकर पंडित बहुत खुश हो जाता है उसने सोचा चलो अच्छा हुआ साथ-साथ चलने से उसका सफर आसानी से कट जाएगा बात की शुरुआत करने के लिए उस पंडित ने उस व्यक्ती से उसका नाम पूछा तो उसने अपना नाम धर्मराज बताया पंडित को यह नाम कुछ अजीब सा लगता है लेकिन उसने नाम के विशय में कुछ और पूछना उचित नहीं समझा दोनों धीरे-धीरे साथ में चल रहे थे तब ही रास्ते में एक गाव आता है गाव का प्रवेश द्वार आते ही धर्मराज ने पंडित से कहा और चलते-चलते एक दूसरे गाव के द्वार पर पहुंच जाते हैं उस गाव के बाहर एक बड़ा और विशाल मंदिर बना हुआ था वहाँ पर आराम करने की सुविधा काफी बठिया लग रही थी पंडित के दोस्त का घर अभी वहां से बहुत दूर था और रात भी होने वाली थी तो पंडित ने धर्मराज से कहा रात होने वाली है पूरे दिन चलते-चलते ठक भी चुके हैं और भूग भी लग रही है तो यहाँ पर भोजन करके यही पर हम विश्राम कर लेते हैं लेकिन पंडित ने रातरे में धर्मराज से कुछ भी पूछना उचित नहीं समझा और वे दोनों सो गए सुबै होते ही दोनों फिर से अपनी यात्रा शुरू कर देते हैं कुछ देर चलने के बाद रास्ते में फिर से एक गाव आता है धर्मराज ने फिर पंडित से कहा आप आगे चलिए मुझे इस गाव में अपने मित्र से मिलने जाना है मैं अपने दोस्त से मिलने के बाद आगे रास्ते में मिलूंगा यह कहकर धर्मराज वहां से चला गया लेकिन पंडित इस बार आगे नहीं गया वहीं खड़ा होकर धर्मराज को देखता रहा कि वह कहां जा रहा है और क्या करता है तभी थोड़ी दिर बाद लोगों की आवाज सुनाई देने लगी कि एक व्यक्ति को सांप ने काट लिया है और उसकी मृत्ति हो गई है ठीक उसी समय धर्मराज फिर पंडित के पास पहुँच गया लेकिन इस बार पंडित से रहा नहीं गया और उसने धर्मराज से पूछी लिया परंतु आप अभी तक समझ नहीं पाए कि मैं कौन हूँ पंडित ने कहा मैं समझ गया हूँ लेकिन मुझे कुछ शंका है अगर आप ही अपना उपयुक्त परिचाय दे दे दें तो मेरे लिए आसानी होगी तब धर्मराज ने जवाब दिया कि मैं यम्दूत हूँ और यम्राज की आगया से उन लोगों के प्राण हरन करता हूँ जिनकी उम्र पूरी हो चुकी है कि मैं अपने मित्र से मिलने ही ना जाओं कम से कम मैं उसकी मृत्यू का कारण तो नहीं बनूँगा धर्मराज ने मुस्कुराते हुए कहा तुम जो सोच रहे हो वो सब मुझे पता है अब पंडित को विश्वास हो गया कि यह धर्मराज सचमुच में यमदूत ही है जब पंडित को यह पूर्ण विश्वास हो गया कि धर्मराज जी यमदूत हैं तो वह घबरा गया वह अपने मित्र की मृत्यू का कारण नहीं बनना चाहता था इसलिए वह पलट कर अपने गाम की तरफ वापस जाने लगा लेकिन जैसे ही पंडित वापस जाने के लिए मुड़ा उसने देखा कि उसका मित्र तेजी से उसकी तरफ चला आ रहा है जो कि पंडित को देखकर अत्यंत प्रसन दिखाई पड़ रहा था अपने मित्र के आने की गती को देख कर, पंडित को ऐसा लगा कि जैसे उसका मित्र काफी देर से उसका ही पीछा कर रहा है, लेकिन वह बच्चपन से ही गूंगा था, और एक पैर से लंगडा भी था, इसलिए ना तो वह पंडित को आवाज दे कर रोक पाया था, और ना ही उ में देख लिया था, और वे वहीं से ही तुम्हारा पीछा कर रहा था, लेकिन गूंगा और लंगडा होने की वजह से वह तुम तक नहीं पहुंच पाया, उसने अपनी पूरी ताकत लगा कर तुम तक पहुंचने का प्रयास किया, लेकिन बुढ़ापे में बच्पन जैसी ताकत नहीं होती, इसलिए दिल का दौरा होने के कारण उसकी मृत्यू हो गई, क्योंकि वह तुमसे मिलने के लिए अपनी सीमाओं को तोड़ कर तुम्हारे पीछे भाग रहा था, इसलिए अपने मित्र की मृत्यू का कारण भी तुम ही कहलाओगे, अब पंडित को पूर् अपनी मृत्यू के बारे में जानने की इच्छा हुई, इसलिए उसने धर्मराज से पूछा, कि जब मृत्यू मेरे दोस्त की होनी थी, तो तुम शुरू से ही मेरे साथ क्यों चल रहे थे, यह प्रशन सुनकर धर्मराज जोर से हंसा और बोला, मैं तो हर पल, हर क्षन सभी के साथ चलता हूँ, किन्तु लोग पहचान नहीं पाते, क्योंकि लोगों के पास अपनी समस्याओं के अलावा, किसी और व्यक्ति वस्तु या घटना के बारे में सोचने-समजने या उसे देखने का समय ही नहीं होता, पंडित ने कहा, तो क्या तुम यह बता सकते हो कि मेर की मृत्यू को सहन कर लिया है, उसे देखकर लगता है, कि तुम अपनी मृत्यू के बारे में जानकर भी दुखी नहीं होंगे, महाकाल ने कहा, तो सुनो, तुम्हारी मृत्यू आज से ठीक छ महीने बाद आज ही के दिन किसी दूसरे राज्ये में फांसी लगने से होगी, और सबसे हरानी की बाद तो ये होगी कि तुम स्वयम ही खुशी से उस फांसी को स्विकार कर लोगे, इतना कहकर धर्मराज वहां से चला गया, क्योंकि अब धर्मराज के पास पंडित के साथ चलते रहने का कोई कारण ना था, इसके बाद पंडित ने अपने मित्र के शरी वह मेरी मृत्यू से संबंधित समस्या का कोई ना कोई समाधान निकाल ही लेंगे, पंडित यही सब सोचता हुआ राज दरबार में पहुँच जाता है, और राजा से सारी घटना के वारे में बताता है, राजा ने अपने मंत्रियों को सारी समस्या बताई और उनसे सलाह मा इसके बाद पंडित के रहने की सारी व्यवस्था महल में ही कर दी गई और राजा के आदेश के बिना उस पंडित से किसी को भी नहीं मिलने दिया जाता था लेकिन पंडित कहीं भी आ जा सकता था ताकि पंडित को यहना लगे कि वह राजा की कैद में है परंतु पंडित डर क मारे स्वयम ही कहीं आता जाता नहीं था धीरे धीरे महीने गुजरते गए और पंडित की मृत्यू का समय नजदीक आने लगा और अंततर वह भी दिन आ गया जिस दिन पंडित की मृत्यू होनी थी तो जिस दिन पंडित की मृत्यू होनी थी उसकी एक रात पहले पंडित डर क छी मारे जल्दी ही सो गया ठाकि जल्दी से वह रात बीच जाए, और अगला दिन आ जाए, ठाकि उसकी मृत्यू टल सके। यही सोच कर वह जल्दी सो जाता है। लेकिन पंडित को नींद में चलने की पीमारी थी, और अपनी इस बीमारी के बारे में वह स्वैम ही नहीं जान इसी भी पहरेदार ने उसे नहीं रोका और ना ही किसी तरह की कोई पूछताच की। अस्तबल में पहुँचकर वह सबसे तेज चलने वाले घोडे की पीट पर सवार होकर नींद में ही अपने राज्य की सीमा से बाहर दूसरे पडोसी राज्य में चला गया। इतना ही नहीं वह दूसरे राज्य के राज्य के राज्य के महल में पहुच गया। अगली सुभह राजा ने पंडित को दरबार में पेश करने का आदेश दिया कुछ दिर बाद उस पंडित को दरबार में लाया गया पंडित को देखते ही राजा इतना बबूला हो गया कि उसे फांसी पर चड़ा देने का हुक्म सुना दिया फाशी की सजा सुनकर पंडित कांप गया लेकिन फिर भी थोड़ी सी हिम्मत जुटा कर राजा से बोला महराज मैं नहीं जानता कि मैं राज महाल तक कैसे पहुंचा मैं यह भी नहीं जानता हूं कि आपके सैन्य कक्ष तक मैं कैसे आया और आपके महल के किसी पहरेदार या सैनिक ने मुझे रोका क्यों नहीं लेकिन मैं इतना जरूर जानता हूँ कि आज मेरी मृत्यू होनी थी और वो होनी भी जा रही है राजा को ये बात थोड़ी अजीब लगी राजा को पंडित की बात में थोड़ा थर्क दिखाई पड़ा परंतु उसने सोचा कि अमृत्यू से बचने के लिए धर्मराज और उसके द्वारा अपनी मृत्यू की भविश्यवानी की कहानी बना रहा है इसलिए राजा ने पंडित से कहा पंडित की बात की सत्यता का प्रमान मांगा भेजा भेजे गए सैनिक शाम तक लोटे और उन्होंने राजा को बताया कि महाराज पंडित जो कुछ भी कह रहा है वह सब सत्य है पड़ोसी राज्य के राज्या ने पिछले 6 महीने से पंडित के रहने की सारी व्यवस्था अपने ही महल में कर रखी थी पंडित राजा का खास महमान था कल शाम राजा आखिरी बार पंडित से उसके कक्ष में मिले थे और उसके बाद यह इस राज्य में कैसे पहुँच गया इसकी जानकारी किसी को भी नहीं है इसलिए उस राज्य के राजा के अनुसार पंडित को फांसी की सजा देना ठीक नहीं है लेकिन राजा के सामने एक नई समस्या थी क्योंकि उसने बिना पूरी बात जाने ही पंडित को फांसी की सजा सुना दी थी इसलिए अगर पंडित को फांसी नहीं दी जाती तो राजा के वच्चन का अपमान हो जाएगा लेकिन अगर राजा की बात का मान रखा जाए तो बेवजह ही एक निर्दोश व्यक्ति की मौत हो जाएगी राजा ने अपने सभी मंत्रियों से इस बारे में सुझाओ मांगा तो मंत्रियों ने राजा को सुझाओ दिया कि महाराज पंडित को एक कच्चे सूथ के धागे से फांसी लगवा दी जाए इस से आपके कथन का भी मान रह जाएगा और कच्छे सूथ के धागे से पंडित को फांसी भी नहीं लगेगी, और उसके प्राण भी बच जाएंगे, राजा को मंत्रियों का यह सुझा पसंद आया, और उसने ऐसा ही करने का आदेश दे दिया, पंडित के लिए कच्छे सूथ के धागे से फांसी का फंदा बनाया गय थी, कि तुम खुद ही अपनी फांसी को स्विकार करोगे, लेकिन जैसे ही पंडित को फांसी दी गई, सूथ का धागा तो तूट गया, लेकिन तूटने से पहले उसने अपना काम कर दिया था, पंडित के गले की एक नस सूथ के धागे के जटके से कट चुकी थी, और पंडि न तो घट चुकी थी, नियती ने अपना काम कर दिया था, और धर्मराज की भविशेवानी सच हो चुकी थी, दोस्तों, श्रीमद भागवद गीता में भगवान श्री कृष्ण ने कहा है, जो होना होता है, वह होकर ही रहता है, हम चाहे कितनी ही सावधानी बरते कितना ही उपाए कर लें, लेकिन घटना और घटना की पूरी प्रणाली पहले से ही तय होती है, जिसे हम थोड़ा सा भी इधर उधर नहीं कर सकते हैं, दोस्तों, शायद इसी लिए ईश्वर ने हमें भविश्य जानने की क्षमता नहीं दी है, ताकि हम अपने जीवन को ज्यादा ब करना चाहता हूँ, जिससे मेरे खेत में अमरत्व के फल उत्पन्न हो, आप मुझे मार्ग दर्शन दीजिए, जिससे मेरे खेत में अमरत्व के फल उत्पन्न होने लगें, बात सुनकर बुद्ध मुस्करा कर बोले, भले व्यक्ति, तुम्हें अमरत्व का फल तो अवश्य किसान ने कहा, प्रभू, तब तो मुझे अवश्य बताईए, कि मैं मन में बीच कैसे बूँँ, बुद्ध बोले, तुम मन में विश्वास के बीच बो, विवेक का हल चलाओ, जान के जल से उसे सीचो, और उसमें नमरता का उरवर्ग डालो, इससे तुम्हें अमरत्व का फल लगा, और उससे खून बहने लगा, बुद्ध की आँखों में आंसू आ गए, बच्चों ने देखा तो भैभीत हो गए, उन्हें लगा कि अब बुद्ध उन्हें भला बुरा कहेंगे, बच्चों ने उनके चरण पकड़ लिए, और उनसे क्षमाय आचना करने लगे, उन पर भगवान बुद्ध अपने अनुयाईयों के साथ किसी गाव में उपदेश देने जा रहे थे, उस गाव से पूर्व ही मार्ग में उन लोगों को जगह जगह बहुत सारे गड़े खोदे हुए मिले, बुद्ध के एक शिश्य ने उन गड़ों को देखकर जिज्यासा प बुद्ध ने बुद्ध ने कहा, महराज, मैं भी खेती ही करता हूं, इसमर्थी है पाप भी रूठा का दण्ड़ है, विचार रूपी रस्य है, स्मर्थी और जारूकता, रूपी हल की फाल और पेनी है। मैं बचन और कर्म में संयत रहता हूँ मैं अपनी इस खेती को बेकार घास से मुक्त रखता हूँ और आनंद की वसल काट लेने तक प्रयतनशील रहने वाला हूँ अप्रमाद मेरा बैल है जो बाधाएं देखकर भी पीछे मूह नहीं मोडता है वह मुझे सीधा शांती धाम तक ले जाता है इस प्रकार मैं अमरित की खेती करता हूँ एक बार बुद्ध से मलुक्या पुत्र ने पूछा भगवन आपने आज तक यह नहीं बताया कि मृत्यों के उपरांत क्या होता है उसकी बात सुनकर बुद्ध मुस्कुराए फिर उन्होंने उससे पूछा पहले मेरी एक बात का जबाव दो अगर कोई व्यक्ति कहीं जा रहा हो और अचानक कहीं से आकर उसके शरीर में एक विश्बुजा बान घुस जाए तो उसे क्या करना चाहिए पहले शरीर में घुस से बान को हटाना ठीक रहेगा या फिर देखना कि बान किधर से आया है और किसे लक्षिकर मारा गया है मलुक के पुत्र ने कहा पहले तो शरीर में घुस से बान को तुरंत निकालना चाहिए अन्य था विश पूरे शरीर में फैल जाएगा बुद्ध ने कहा बिलकुल ठीक कहा तुमने अब यह बताओ कि पहले इस जीवन के दुखों के निवारन का उपाय किया जाए या मृत्यू की बात की बातों के बारे में सोचा जाए मलुक के पुत्र अब समझ चुका था और उसकी जिज्जासा शान्त हो गए एक दिन एक व्यक्ति बुद्ध के पास पहुँचा वह बहुत अधिक तनाओ में था अनेक प्रशन उसके दिमाग में घूम घूम कर उसे परिशान कर रहे थे जैसे आत्मा क्या है आदमी मृत्यू के बाद कहां जाता है सृष्टी का निर्माता कौन है स्वर्ग नरक्की अवधारना कहां तक सच है और ईश्वर है या नहीं उसे इन प्रशनों के उत्तर नहीं मिल रहे थे जब वह बुद्ध के पास पहुँचा तो उसने देखा कि बुद्ध को कई लोग घेर कर बैठे है बुद्ध उन सभी के प्रशनों वजिज्यासाओं का समाधान अत्यंत सहजभाव से कर रहे है काफी देर तक यह क्रम चलता रहा किन्तु बुद्ध धरे पुरवक हर एक को संतुष्ट करते रहे वेचारा व्यक्ति वहां का हाल देखकर परिशान हो गया उसने सोचा कि इन्हें दुनियादारी के मामलों में पढ़ने से क्या लाब अपना भगवत भजन करें और बुनियादी समस्याओं से ग्रस्त इन लोगों को भगाए किन्तु बुद्ध का व्यवहार देखकर तो ऐसा लग रहा था मानो इन लोगों का दुख उनका अपना दुख है आखिर उस व्यक्ति ने पूछी लिया महाराज आपको इंसान सारिक बातों से क्या लेना देना बुद्ध बोले मैं ज्यानी नहीं हूँ और इंसान हूँ वैसे भी वह ज्यान किस काम का जो इतना घमंडी और आत्म केंद्रित हो कि अपने अधरिक्त दूसरे की चिंता ही न कर सके ऐसा ज्यान तो अज्यान से भी बुरा है बुद्ध की बातें सुनकर व्यक्ति की उल्चंदूर हो गई उस दिन से उसकी सोच वह आचरण दोनों बदल गए कथा का सार यह है कि ज्यान तब ही सार्थक होता है जब वह लोक कल्यान में सनलगन हो महात्मा बुद्ध एक गाव में ठहरे हुए थे वे प्रति दिन शाम को वहाँ पर सत्संग करते थे भक्तों की भीड होती थी क्योंकि उनके प्रवचनों से जीवन को सही दिशा बोध प्राप्त होता था बुद्ध की वाणी में गजब का जादू था उनके शब्द श्रोता के दिल में उतर जाते थे एक युवक प्रति दिन बुद्ध का प्रवचन सुनता था एक दिन जब प्रवचन समाप्त हो गए तो वह बुद्ध के पास गया और बोला महराज मैं काफी दिनों से आपके प्रवचन सुन रहा हूँ बुद्ध ने उससे पूछा इतने दिनों से टोकरी में लगातार जल डालने से क्या टोकरी में कोई फर्क नजर आया युवक बोला एक फर्क जरूर नजर आया है पहले टोकरी के साथ मिट्टी जमा होती थी अब वह साफ दिखाई देती है कोई गंदगी नहीं दिखाई देती है और इसके छेद पहले जितने बड़े नहीं रह गए वे बहुत छोटे हो गए है तब बुद्ध ने उससे समझाया यदि इसी तरह उसे पानी में निरंतर डालते रहोगे तो कुछ ही दिनों में ये छेद फूल कर बंद हो जाएंगे और टोकरी में पानी भर पाऊगे इसी प्रकार जो निरंतर सत्संग करते हैं उनका मन एक दिन अवश्य निर्मल हो जाता है अवगुणों के छिद्र भरने लगते हैं और गुणों का जल भरने लगता है युवक ने बुद्ध से अपनी समस्या का समाधान पा लिया निरंतर सत्संग से दुर्जन भी सज्जन हो जाते हैं क्योंकि महापुरुशों की पवित्रवाणी उनके मानसिक विकारों को दूर कर उनमें सद्विचारों का आलोग प्रसारित कर देती है एक आदमी को बुद्ध ने सुझाव दिया कि दूर से पानी लाते हो क्यों नहीं अपने घर के पास एक कुआँ खोद लेते हमेशा के लिए पानी की समस्या से छुटकारा मिल जाएगा सलाह मानकर उस आदमी ने कुआँ खोदना शुरू किया लेकिन साथ-ाठ फीट खोदने के बाद उसे पानी तो क्या गीली मिट्टी का भी चेहन नहीं मिला उसने वह जगह छोड़कर दूसरी जगह खोदाई शुरू की लेकिन दस फीट खोदने के बाद भी उसमें पानी नहीं निकला उसने फिर तीसरी जगह कुआ खोदना शुरू किया लेकिन यहां भी उसे निराशा ही हाथ लगी इस क्रम में उसने आठ दस फीट के दस कुएं खोद डाले लेकिन पानी कहीं नहीं मिला वह निराश होकर बुद्ध के पास गया उसने बुद्ध को बताया कि मैंने दस कुएं खोद डाले मगर पानी एक में भी नहीं निकला बुद्ध को आश्चर्य हुआ वे स्वयम चल कर उस स्थान पर आए जहां उसने दस गठे खोदे हुए थे बुद्ध ने उन गठों की गहराई देखी और सारा माजरा समझ गए फिर वे बोले दस कुएं खोदने की बजाए एक कुएं में ही तुम अपना सारा परिश्रम लगाते किन्तु फिर भी उसका मन अशांत रहता था कभी धन की सुरक्षा की चिंता तो कभी व्यापारिक प्रतिस परधा में आगे निकलने का तनाव चिंता और तनाव के कारण वह अस्वस्त रहने लगा उसके मित्र ने उसकी गिरती दशा देखी तो उसे बुद्ध के पास जाने की सलाह दी सेठ बुद्ध के पास पहुंचा और अपनी समस्या बताई बुद्ध ने उसे सांत्वना देते हुए कहा तुम घबराओ मत तुमारा कश्ट अवश्य दूर होगा बस तुम यहां कुछ दिन रहकर ध्यान किया करो बुद्ध के कही अनुसार सेठ ने रोज ध्यान करना शुरू कर दिया किन्तु सेठ का मन ध्यान में नहीं लगा वह जैसे ही ध्यान करने बैठता उसका मन फिर अपनी दुनिया में चला जाता उसने बुद्ध को यह बात बताई किन्तु बुद्ध ने कोई उपाय नहीं बताया थोड़ी दिर बाद जब सेट बुद्ध के साथ वन में सायंकालीन भ्रमन कर रहा था तो उसके पैर में एक कांटा चुप गया वह दर्द के मारे कराने लगा बुद्ध ने कहा बेहतर होगा कि तुम जी कड़ा कर कांटे को निकाल दो तब इस दर्द से मुक्ति मिल जाएगी सेट ने मन कड़ा कर कांटा निकाल दिया उसे चैन मिल गया तब बुद्ध ने उसे समझाया ऐसे ही लोब, मोह, क्रोध, घमंडव, द्वेश के कांटे तुम्हारे मन में गड़े हैं जब तक अपने मन की संकल्प शक्ती से उन्हें नहीं निकालोगे अशान्थी रहोगे सेट का अग्यान बुद्ध के इन शब्दों से दूर हो गया और उसने निर्मल हृदय की राह पकड़ ली अपनी कुप्रवृत्तियों से मुक्ती के लिए संकल्प बधता आनिवार्य है जब तक व्यक्ती द्रड निश्चे न कर ले वह अपनी गलत आदतों से मुक्त नहीं हो सकता एक यूवक ने बुद्ध से आकर कहा मेरा गाव शिक्षित है मैं अपने परिवार से जगड कर थोड़ा बहुत पढ़ पाया हूँ आगे और पढ़ना चाहता हूँ किन्तु सभी रोक रहे हैं घर के लोग सोचते हैं कि खेती में खूब पैसा है और उसके लिए किसी शिक्षा की आवशक्ता नहीं है यही सोच गाव वालों की भी है कृपया आप मेरे गाव चल कर वहां शिक्षा का प्रसार करवाईए बुध्ध यूवक की बात मान कर गाव आ गए धर्म भीरू ग्रामीनों ने बुध्ध का सतकार किया और रोज उनके प्रवचन सुनने आने लगे बुध्ध जब भी शिक्षा का महत्व बताते ग्रामीन विरोधी मत रखते एक दिन एक महिला अपने पांच साल के बच्चे के लिए पूछने लगी कि उसे किस उम्र से शिक्षा दिलवाए तब बुध्ध ने समझाया कि तुम्हें तो पांच वर्ष पूर्व इसलिए किसी ने उसका खुल कर विरोध नहीं किया जब गर्मी में भीशन जल संकट के कारण फसलें सूखने लगी तो युवक ने कुएं खुदवाए जिन में जल संग्रहन की तखनीक के कारण खुब पानी निकला ग्रामियन अब शिक्षा का महत्तु समझ चुके थे धीरे धीरे संपूर्ण गाव शिक्षित हो गया ज्यान हर उम्र में अर्जित किया जा सकता है यही ज्यान हमें जीवन में आने वाली समस्याओं के समाधान की राह सुजाता है आमरपाली बुद्ध काल में वैशाली के वरिजिसंग की इतिहास प्रसिद्ध लिच्षवी राजनर त्यांगना थी इनका एक नाम अंबपाली या अंबपाली का भी है एक बार की बात है महात्मा बुद्ध अपने शिश्यों के साथ घूमते हुए वैशाली नगरी में पहुँचे वैशाली को उस समय सोलह महाजनपदों में एक महत्वपून जनपद माना जाता था जिसकी ख्याती दूर दूर तक पहली हुई थी यह नगरी परम वैभवशाली और हर तरफ से संपन थी महात्मा बुद्ध के आने की बात पूरे नगर में फैलते देर न लगी जिसे जब पता चलता वह तभी उनसे मिलने पहुच जाता और उनके उपदेश सुनकर खुद को भाग्यशाली समझता बुद्ध का चरित्र ही ऐसा प्रभावशाली था कि उनसे प्रभावित हुए बिना कोई नहीं रह सका उस नगर की गणिका और राजनर्द की आमरपाली भी बुद्ध से मिलने की चुक थी वह खुद महात्मा बुद्ध के पास चलकर आई बलकि एक भक्ती भाव से आई थी फिर भला मैं कैसे उसका आमंतरन स्वीकार न करता वह चाहे एक वेश्या हो या फिर कोई सन्यासी यथा समय बुद्ध आमरपाली के घर भोजन के लिए गए वह पहले से ही भोजन की सारी व्यवस्ता करके भगवान बुद्ध के आने की र भागत किया, खुद अपने हाथों से भोजन परोसा और उनकी आव भगत की, महात्मा बुद्ध के शिश्यों ने जो उनके साथ आये थे जब एक वेश्या को, जिसके कदमों में खुद समराट विबंसार से लेकर अजात शत्रू थे, पूरी वैशाली जिसके एक झ्छलक पाने के लिए तरस्ती थी, उसे एक सन्यासी के लिए ऐसा व्यवाहर करते देख, बुद्ध के शिश्यों के मन में अपने गुरु के लिए सम्मान और ज्यादा बढ़ गया, आमरपाली ने महात्मा बुद्ध के व्यक्तित्व के बारे में जैसा सुना था, उनसे मिलने के उसे ज्यादा प्रभावित हुई, और उसी समय वह बुद्ध की शरण में चली गई, अपनी सारी समपत्ति वह बौध मठ के नाम करके आज इवन विक्षोनी बन गई, बहुत पुरानी बात है, गौतम बुद्ध एक शिश्य में प्रवास कर रहे थे, उनके कुछ शिश्य भी उनके साथ थे, उनके शिश्य एक दिन शहर में घूमने निकले, तो उस शिश्य के लोगों ने उन्हें बहुत बुरा भला कहा, शिश्यों को बहुत बुरा लगा, और वे वापस लोट गए, गौतम बुद्ध ने जब देखा कि उनके सभी शिश्य बहुत क्रोध में तो उन्होंने पूछा, क्या बात है, आप सभी इतने तनाव में क्यों दिख रहे हैं, तभी एक शिश्य करोध में बोला, हमें यहां से तुरंट प्रस्थान करना चाहिए, जब हम बाहर शहर में घूमने गए, तो यहां के लोगों ने बिना बज़य हमें बहुत बुरा भ किसी जगह को सिर्फ इसलिए छोड़ देना गलत होगा कि वहां के लोग दुर व्यभार करते हैं, हम तो संत हैं, हमें तो कुछ ऐसा करना चाहिए कि जिस स्थान पर भी जाएं, उस स्थान को तब तक न छोड़े, जब तक अपनी अच्छाईयों से वहां के लोगों को इस पर बुद्ध ने जबाब दिया, जिस प्रकार युद्ध में बढ़ता हुआ हाथी, चारों तरफ के तीर सहते हुए भी आगे बढ़ता जाता है, ठीक उसी तरह उत्तम व्यक्ती भी दूसरों के अब शब्दों को सहते हुए अपना कार्य करता रहता है, खुद को वश रखा था कि नहीं कहने पर वह बताएगा, कि एक बार उन्होंने देवदत्त को नरगामी कहा था, और यदि हाँ कहे, तो उसने पूछा, जा सकता है कि जब आप कठोर शब्दों का प्रयोग करने से स्वयम को रोक नहीं पाते, तब दूसरों को ऐसा उपदेश कैसे देते ह बुद्ध ने अभय के प्रश्न का आशय जान लिया, उन्होंने कहा, इसका उत्तर न तो हामें दिया जा सकता है और न नहीं में, अभय की गोध में उस समय एक छोटा बालक था, उसकी और इशारा करते हुए बुद्ध ने पूछा, राजकुमार, यदि दाई के अन्जान इसके प्रती मेरे मन में अनुकमपा है। बुद्ध ने उस बालिका को अपने पास बुलाया और कहा कि वह उनके लिए कुएं से पानी निकाले, स्वैम भी पिएं और उन्हें भी पिलाए। इतनी देर में सैनिक भी वहाँ पहुँच गये। बुद्ध ने उन सैनिकों को हाथ के संकेट से रुखने को कहा। उनकी बुद्ध को नमन किया और सोने के बरतन में केवडे और गुलाब का सुगंधित पानी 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 पेश किया। बुद्ध ने उसे लेने से इंकार कर दिया। बुद्ध ने एक बार फिर बालिका से अपनी बात कही। इस बार बालिका ने साहस बटोर कर कुएं से पानी न यह कन्या अच्छूत नहीं है, आप अच्छूत हैं। जिस बालिका के मधुर कंठ से निकले गीत का आपने आनंद उठाया, उसे पुरसकार दिया, वह अच्छूत हो ही नहीं सकती। गौतम बुद्ध के सामने वह राजा लज्जित ही हो सकते थे। भगवान बुद्ध देवताओं का सुगती प्राप्त करना कहलाती है। देवता जब सुगती प्राप्त करता है, तब मनुष्य बनता है। देवताओं में विलास है, राग, द्वेश, इर्श्या और मोह भी वहाँ है। निर्वान की साधना वहाँ नहीं हो सकती। इसके लिए देवताओं को म पहरी मानवता का दर्शन होता है भगवान का परिनिर्वान होने वाला है रात का पिचला पहर है विख्षु उनकी शया को गेरे बैठे हैं बुद्ध उन्हें उपदेश दे रहे हैं कह रहे हैं विख्षु ओ भुद्ध धर्म और संग के विशय में कुछ शंका हो तो पूछ शायद भिक्षूओं तुम मेरे गौरव के कारण नहीं पूछ रहे जैसे मित्र मित्र से पूछता है वैसे तुम मुझसे पूछो बुद्ध अपने शिश्यों की समान भूमिका पर आ जाते हैं उनकी यह विनम्रता मनुष्य धर्म की आधर भूमि है बुद्ध ने अपने को परीर छूट गया इसलिए आखेरी सांस लेने से पहले उन्होंने आनंद को आदेश दिया आनंद चंद करमार कुत्र की इस चंता को दूर करना और कहना आयुश्मन तुने बड़ा लाब कमाया कि मेरे भोजन को करके तथागत परिनिर्वान को प्राप्त हुए जिसके हरद पूछना चाहता है हैरान करने की उसकी इच्छा नहीं है पूछने पर जो मैं उसे कहूंगा वह उसे जल्दी ही समझ लेगा मध्य रात्री में उस अवस्था में सुभद्र की तथागत से उपदेश सुनने का सौभागी मिल गया एक बड़ी दुखियारी स्त्री थी पती पुत्र परिवार सब उसका नश्ट हो गया था मारे दुख के वह पागल हुई फिरती थी कपड़े पहनने का भी उसे होश न था उसका नाम पटाचारत था एक दिन घूमते हुए वह बुद्ध के पास जैतवा नाराम में आ गई उस नंगी स्त्री को देखकर लोगों ने अपनी इच्छा उन तक पहुंचवाई भगवान उसकी इच्छा पूरी करने उसके पास गए दूर से भगवान को आता देखकर वक्कली उनका सम्मान करने और उनको आसन देने के लिए चारपाई से उठने की चेष्टा करने लगा भगवानन ने उसे यह कहकर रोग दिया वैसी ही मेरी है वक्तली इस गंदी काया को देखने से क्या लाब जो धर्म को देखता है वह मुझे देखता है जो मुझे देखता है वह धर्म को देखता है भगवान बुद्ध ग्रस्तों के प्रती बड़ी सानुभूती रखते थे एक बार सुप्रवासा नामक स्त्री के पुत्र प्रसव करे प्राहाणों के साथ भी उनकी पूरी साहन भूती थी जैसे के विश्व के सभी प्राणियों के साथ उनकी पूरी साहन भूती थी बावरी नामक ब्राहाण के एक शिष्य ने जब अपने गुरू की ओर से भगवान के चरणों में प्रणाम निवेदन किय तो भगवान ने आशीरवाद देते हुए कहा शिश्यों सहित बावरी ब्रहान सुखी हो मानवक तुम भी सुखी हो चिरजीवी हो बुद्ध के पास छोड़ा बड़ा जो भी जाता था वह उससे कहते थे आओ तुम्हारा स्वागत है भगवान अपनी अंतिम यात्रा में पावां और कुसी नारा के बीच जा रहे थे रास्ते में उन्हें पुक्कुस मलपुत्र नामक व्यापारी मिला उसने उन्हें एक दुशाला भेंट किया परन्तु भगवान उसे अकेले कैसे आड़ते भगवान वहां गये लेकिन वह ब्राहान बहुदंधी था उसने उनकी कुछ भी सुद्बुध नहीं ली बुद्ध को बड़ा कश्ट हुआ उन्हें तीन महीने तक कुटा हुआ जो रोज खाना पड़ था क्योंकि उस समय वेरंजा में आकाल पड़ रहा था और वह भी उनको और उनके शिश्यों को घोडों के व्यापारियों से मिलता था इतना होने पर भी वर्शावास की समाप्ती पर भगवान बुद्ध अन्यत्र जाने से पूर्व वेरंजा जाकर ब्राहान को आशीरवाद देना नहीं भूले भगवान बुद्ध के जीवन में ऐसी अनंत घटनाय मिलती हैं उनमें हमें उनकी मानवता के दर्शन होते हैं उनके जीवन में कोमलता की परकाश था और उनकी वानी में अपरवू माधुर्य था जो सबको अपनी ओर खीचता था उनके मुह से क्रोध भरा शब्द कभी नहीं निकलता था वह मनुष्य थे परन्तु मनुष्य की दूरबलताओं से उपर उठ चुके थे उनके व्यक्तित्व में मानवता की शुक जयोत्सना धर्म की स्थती बन कर चमकी महात्मा बुद्ध एक बार एक गाम से गुजरे वहां के कुछ लोग उनसे शत्रुता रखते थे उन्होंने उन्हें रास्ते में घेर लिया वेता हाशा गालियां देकर अपमानित करने लगे बुद्ध सुनते रहे जब वे ठक गए तो बोले आपकी बात पूरी हो गई हो तो मैं जाऊं वे लोग बड़े हैरान हुए उन्होंने कहा हमने तो तुम्हें गालियां दी तुम क्रोध क्यों नहीं करते बुद्ध बोले तुमने देर कर दी अगर दस साल पहले आये होते तो मैं भी तुम्हें गालियां देता तुम बेशक मुझे गालियां दो लेकिन मैं अब गालियां लेने में असमर्थ हूँ सिर्फ देने से नहीं होता लेने वाला भी तुचाहिए जब मैं पहले गाव से निकला था तो वहां के लोग भेंट करने मिठाईयां लाए थे, लेकिन मैंने नहीं ली, क्योंकि मेरा पेट भरा था, वे उन्हें वापस ले गए, बुद्ध ने थोड़ा रुक कर कहा, जो लोग मिठाईयां ले गए, उन्होंने मिठाईयों का क्या किया होगा, एक व्यक्ति बोला, अ आप तो किसी राजकुमार की तरह दिखते हैं, आपने युवा वस्था में गेरु अवस्त्र क्यों धारन किया है, बुद्ध ने उत्तर दिया कि मैंने तीन प्रशनों के हल ढूडने के लिए सन्यास लिया है, बुद्ध ने कहा, हमारा शरीर युवा और आकरशक है, लेकि पुछा कि क्या ये बात सही है, सरपंच ने भी गाम के लोगों की बात में सहमती जताई, तब बुद्ध ने सरपंच का एक हाथ पकड़ कर कहा, कि अब ताली बजा कर दिखाओ, इस पर सरपंच ने कहा, कि यह असंभव है, एक हाथ से ताली नहीं बज सकती, बुद्ध ने शिश्यों को शिक्षा दे रहे थे, तो उन्होंने हाथ में एक रस्षी पकड़ कर उसमें बहुत सी गाठें दी, उसके पश्चात महात्मा बुद्ध ने वहाँ पर उपस्तित शिश्यों से प्रसंद पूछा, क्या यह रस्षी वैसी ही है, जैसी गाठें लगाने से पहले थ है कि बाहर से देखने पर चाहे इसका स्वरूप बदल चुका है, लेकिन भीतर से इसके बुनियादी रूप से यह पहले के जैसी ही है, शिश्य का उत्तर सुनकर महात्मा बुद्ध संतुष्ट हो गए, उसके पश्चात महात्मा बुद्ध ने कहा, मैं रस्षी की इन समाधान होना चाहिए, शिश्य तुरंत बोला, गुरुजी हमें इन गाठों को ध्यान से देखना चाहिए कि इसकी गाठें कैसे लगाई गई है, उसके पश्चात इनको खोलने का प्रयत्न करना चाहिए, शिश्य का उत्तर सुनकर महात्मा बुद्ध मुस्कुराते हुए बोले कि जीवन का यही सूत्र में आप लोगों को समझाना चाहता हूँ, आप जीवन में जब कभी भी किसी समस्या में फंसे, तो सबसे पहले उस समस्या का कारण ढूंढे और फिर उसका निवारन करें, व्यवहारिक जीवन में लोग समस्या का कारण जाने बिना ही उसका स लेकिन कोई यह जानने की कोशिश नहीं करता कि आखिर अहंकार का बीज उनके अंदर कैसे उत्पन्न हुआ जैसे रसी में गाठें लगाने के बाद भी उसका वास्तविक स्वरूप नहीं बदलता वैसे ही व्यक्ति में चाहे जैसे भी अवगुण पैदा हो जाए उसके अंदर की अच्छाई कभी समाप्त नहीं होती जैसे हम धैरे से रसी की गाठों को ध्यान से देखकर खोल सकते हैं वैसे ही जीवन में आने वाले विकारों और समस्याओं का हल हम ढूंड सकते हैं अगर जीवन में किसी भी तरह की कोई समस्याओं पन हुए है तो उसके कारण को ध्यान से समझने पर उसका निवारन भी स्वात मिलने लगते हैं दुनिया में जो तरक्की हो रही है या देश में कोई तरक्की करता है तो उससे जरूर देखना चाहिए चाहे घर की टीम हो या बाहरी लोगों को मिला कर बनाई हुई हो जहां जहां अच्छे समूह बन गए वहां वहां तरक्की हो गई ऐसा ही देखा गया है आपके आसपास जितने लोग तरक्की पसंद हैं वो मिलकर ही काम करते होगे उनका टीमवर्क अच्छा होगा एक परिवार था वो गरीब था खाने को कुछ नहीं था काफी सोचा की काम मिले मगर काम नहीं मिला दो बच्चे थे बीबी थी एक दिन उन्हें विचारा आया कि इस गाव में काम मिलना मुश्किल है चलो कहीं और चलते हैं इस इरादे से वे एक दिन गाव छोड़ कर चल दिये रात का समय था रास्ता भी जंगली था सोचा व्रिक्ष के नीचे रात कुजारी जाए आदमी ने अपने एक लड़के को लकडी चुनने तथा दूसरे को पानी लाने के लिए भेज दिया तथा उनसे पूचा तुम्हारे पास पकाने को क्या है? वो आदमी बोला तुझे मार के खाएंगे अदमी बोला हमारे पास नपैसा है और नहीं समान तो क्या करें? हन्स सोच में पड़ गया इन्होंने चूलहा भी जला लिया है सब कर्मशील हैं मुझे तो ये खा ही जाएंगे तो हंस बोला, अगर मैं आपको धन दे दूँ तो मुझे छोड़ दोगे, घर का स्वामी बोला, हाँ, छोड़ देंगे, हंस कहने लगा, मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें धन देता हूँ, हंस उनको थोड़ी दूर ले गया, और चोंच से इशारा किया, और कहा कि यहां से निका है, उनके भी दो बच्चे थे, उन्होंने भी ऐसी योजना बनाई और चल दिये, उन्होंने भख उसी व्रिक्ष के नीचे डेरा लगा लिया, आदमी ने अपने बड़े लड़के को कहा, लकडी लाओ तथा छोटे लड़के को पानी लाने के लिए कहा, परंतु दोनों आ है, जिन लोगों ने तरक्की करनी है, वे मिल कर चलते हैं, और आज भी संसार में उनका ही बोल, बाला है, जो आपसी ताल मेल में रहते हैं, वे ही समाज रूपी हंस को जीत सकते हैं, एक बार अकबर ने बीरबल से कहा, मुझे परमात्मा दिखा दो, राजा का हुक्म था, कल सुबह मुझे आप साथ ले जाएं, मैं अपने आप राजा को दर्शन करा दूँगा, दूसरे दिन सुबह बीरबल और लड़का दरबार में पहुंचे, और राजा को कहा, मेरा लड़का आपके प्रशन के उत्तर का समाधान करेगा, राजा ने सोचा, यह लड़का क्य लड़का बोला, पहले मुझे आप उसका दर्शन कराओ, राजा बोला, तू मुर्क है, घी के दर्शन ऐसे थोड़े होते हैं, पहले दूद को गर्म करना पड़ता है, फिर उसकी दही जमाना पड़ता है, फिर उसको मगानी में रिड़का जाता है, फिर मक्खन निकलता है अकबर समझ गया और बोला तू वाकई ही मेरा गुरू है इश्वर को जानने के लिए बहुत कुछ करना पड़ता है वैसे हर आत्मा में इश्वर का अंश है और उसी को इश्वर का रूप समझना चाहिए तभी सुख की प्राप्ति होती है यह भी संसार का एक नियम है एक बालक अभी पुरे दो साल का भी नहीं हुआ था कि उसके पिता की मृत्यू हो गई ऐसी कठिन परिस्थिति में उसकी माँ उसे लेकर अपने मायके में रहने लगी सभी उसे नन्हा कहकर पुकारते थे छोटे से कद का बालक शारीरिक रूप से दुर्बल था किन्तुमानसिक रूप से अत्यंत मेधावी उसे जो कुछ भी कहा या सिखाया जाता वह बड़े मनोयोग से उसे ग्रहन करता था धीरे धीरे दिन बीतते गए और बालक छह वर्षका हो गया एक बार वह अपने कुछ मित्रों के साथ मिलकर किसी बाग में फूल तोड़ने पहुँचा वह बालक और उसके सभी फल तोड़ने लगे तभी माली आ गया उस बालक के सभी मित्र भाग गये लेकिन वह माली की पकड़ में आ गया माली ने उसे डंडे से पीटना शुरू किया नन्हा मार खाता रहा और फिर धीमी आवाज में माली से बोला मेरे पिता इस दुनिया में नहीं है इसलिए तुम मुझे इस तरह मार रहे हो बालक की बात सुनकर माली का हाथ रुक गया माली शांत होकर बोला बेटा तुम्हारे पिता के ना होने से तुम्हारी जिम्मेवारी और अधिक बढ़ जाती है कि तुम कोई गलत काम नहीं करो यह सुनकर नन्हा बालक फूट फूट कर रोपड़ा और फिर कभी गलत काम न करने का संकल्प लिया यही नन्हा बालक बढ़ा होकर लाल बहादुर शास्त्री के नाम से वख्यात हुआ और प्रधान मंत्री के रूप में अपने गोणवा व्यवहार से सर्वत्र प्रशन सापाई कथा कसार यह है कि माँ बाप के अमूले मारग दर्शन के आभाव की स्तिती में और अधिक जिम्मेदार बन कर आत्मविकास करना चाहिए 19. शताबदी का एक प्रसंग है मैदिनीपुर जिले के वीर सिंह नामक गाउं में एक माँ अपने पुत्र के साथ रहती थी मा का रहन सहन अत्यंत साधा था और विचार अतियुच्च अपने पुत्र को वह सदा सुसंसकारों की शिक्षा देती थी पुत्र भी मा का आज्या कारी था मा बहुत संघर्श कर पुत्र का पालन पोशन कर रही थी पुत्र अपनी मा के कश्टों को देखता समझता था और इसी वजह से उसके मन में यह भावना थी कि बड़ा होकर अपनी मा को सभी प्रकार के सुखतूं एक दिन पुत्र ने मा से कहा मेरी बहुत इच्छा है कि तुम्हारे लिए कुछ गहने बनवाऊं तुम्हारे पास एक भी गहना नहीं है ये सुनकर मा बोली बेटा, मुझे बहुत दिनों से तीन प्रकार के गहनों की इच्छा है पुत्र ने पूछा, वे कौन से गहने है मा ने उतर दिया, बेटा इस गाव में स्कूल नहीं है तुम्हेक अच्छा स्कूल बनवाना, एक दवा खाना खुलवाना गरीब और अनाथ बच्चों के रहने और भोजन की व्यवस्था करवाना यही मेरे लिए गहनों के समान होगा मा की बात सुनकर पुत्र रो पड़ा वह पुत्र था, पंडित ईश्वर चंद्र विद्यासागर और मा थी भगवती देवी वीर सिंह गाव में इस पुत्र द्वारा स्थापित किया हुआ भगवती विद्यालय आज भी उन अमूल्य गहनों की कथा सुना रहा है कथा का सार ये है कि स्वयम की सज्जा से अधिक समाज को समवारने की कामना ही मनुष्य को मनुष्यत्व प्रदान करती है और ऐसी मनुष्यता से भरा समाज एक सो संस्कृत राष्ट की परिकल्पना को साकार करता है एक महात्मा बड़े ज्यानी थे वे प्रायह अपने शिश्यों को रामायन, महाभारत और गीता ग्रंथों की अच्छी बातें बता कर उन्हें आचरण में उतारने का आग्रह करते थे प्रति दिन संध्या को वे प्रवचन करते और श्रोताओं को इन धर्म ग्रंथों की कथाएं वद्रिश्टांत सुना कर उनमें सदाचार जाग्रत करने का प्रयास करते थे स्वयम महात्माजी का आचरण भी तद्नुकूल ही था वे कंधमूल खाते कभी किसी वस्तू की इच्छान करते थे धन संग्रह में उनकी कदापे रूची नहीं थी यदि कोई शिश्य अत्वाश्रोता श्रद्धा पूर्वक उन्हें कुछ भेंट करता तो वे ततक्षण उसे किसी जरूरत मंद को दान कर देता प्रवचन के पश्चात लोगों के प्रशनों वजिज्यासूँं का भी महात्माजी समाधान करते वे प्रायह रामायन आदि गंठों से शिक्षा ग्रहन करने की बात कहते थे एक दिन किसी व्यक्ती ने उनसे प्रश्ण किया महात्मा जी रामायन को सही माना जा या गलत उन्होंने उत्तर दिया वाच्स जब रामायन की रचना हुई थी तब मैं नहीं था राम जी वन में विचरण कर रहे थे तब भी मेरा अता पता नहीं था इसलिए मैं नहीं बता सकता कि रामायन सही है या गलत मैं तो सिर्फ इतना बता सकता हूँ कि इसके अध्ययन एवामिस से मिलने वाली शिक्षा से सुधर कर मैं आज इस स्थिती में हूँ चाहो तो तुम भी इसका प्रयोग कर अपना जीवन बेहतर बना सकते हो सार यह है कि धर्मग्रंथ वनीतिग्रंथ तर्क का विशय नहीं होते उनमें सतो मुक्की जीवन के तत्तो होते हैं अतह उनसे अपने जीवन को सार्थक्ता देने की शिक्षा ग्रहन करनी चाहिए न कि उन्हें तर्क की कसोटी पर कसना चाहिए उपन्यासकाड़ा, क्रोनिन अत्यंत निर्धन थे पुस्तकों की रॉयल्टी या तो प्रकाशक हडब जाते अथवा क्रोनिन को उनके हक से कम दो क्रोनिन बहुत सीधे थे प्रकाशकों से लड़ाई कर अपना हक लेना उन्हें नहीं आता था अतह, गरीबी में उनका जीवन बित रहा था इसी गरीबी में जैसे तैसे उन्होंने चिकित्सा की पढ़ाई पूर्ण की और डॉक्टर बन गया जब वे चिकित्सा के क्षेत्र में आए तो कुछ लोगों ने उन्हें इसके जरीए पैसा कमाने का तरीका बताया वे लोगों की बातों में आकर मरीज से मोटी फीस वसूलने लगे वे किसी भी निधर्ण पर दया नहीं करता और पूर पूरा चिकित्सा खर्च लेते यह देखकर क्रोनिन की पत्नी बहुत दुखी हुई वे अत्यंत दयालू थी पति की गरीबों के साथ यह निर्दय देख एक दिन वे बोली हम गरीब ही ठीक थे हम से कम दिल में दया तो थी उस दया को खोकर तो हम कंगाल हो गए अब मनुष्य ही नहीं रहे पत्नी की मरमसपर्शी बात सुनकर डा कोरनिन को आत्मा बोध हुआ और उन्होंने अपनी पत्नी से कहा तुम सच कह रही हो व्यक्ति धन से नहीं मन से धनी होता है तुमने सही समय पर सही राह दिखाई अन्यथा हम अमानवियता की गहरी खाई में गिर जाते तो कभी उठी नहीं पाते कथा का नहीतार्थ यह है कि जब मनुष्य अपनी मानवियता की मूल पहचान से डिगने लगता है तो सामाजिक नैतिकता तो खंडित होती ही है वह स्वयम भी भीतर खोकला हो जाता है क्योंकि ऐसा उनकी पवित्र संसकार शीलता बली छड़ चुकने के बाद ही होता है बॉध्ध धर्म का व्यापक प्रचार प्रसार हो चुका था अनिक बॉध्ध मठ स्थापित हो चुके थे सभी मठों में योग्य आचार्यव कुल्पित की नियुक्ति की जानी थी ताकि वे बॉध्ध धर्म के समुचित प्रसार में अपनी महती भूमी का निभा सकें आचारेव कुलपती की नियुक्ती में उनके ज्ञान और विवेक के अतरिक्त उनकी परहित रूची को भी विशेश रूप से परखा जाता था क्योंकि मठ सामुहिक हितों को प्रमुखता देते थे एक बड़े बौध मठ के लिए योग्य कुलपती की नियुक्ती उन दिनों चर्चा का विशेए थी उस बौध मठ के आचारे ज्यान और विवेक के धनी मोध गल्यायन थे कुलपती पद के लिए तीन उम्मीदवार थे और तीनों ही योग्य थे किन्तु चुनाव तो एक काही करना था अता तीनों की परीक्षा लेने के लिए तीनों को जंगल में भेजा गया आचारे मौदगल्यायन उनकी परीक्षा लेने के लिए पहले ही जंगल में पहुँच गये उन्होंने मार्ग में कांटे बिछा दिये संध्या होने तक तीनों उम्मीदवार भी वहाँ पहुंचे मार्ग में कांटे देखकर तीनों रुखे एक ने कुछ सोचकर अपना रास्ता बदल लिया तूसरे ने कांटों पर से कूत कर रास्ता पार किया तीसरा मार्ग से कांटे हटाने लगा तीर थाटन हेतू जा रहे थे। चलते चलते शाम घिराई तो दोनों एक पेड़ के नीचे रात्र विश्राम के लिए रुख गए। उसे भी अकाल मृत्यू दूँगा। उसे पूर्ण परिपक्व होने तक उसकी रक्षा करने में नहित है। स्वामी विवेकानंद के प्रवचन ज्यान युक्त और तर्क आधारित होते थे। ज्यान, भक्ति और कर्म विशेक जटिल से जटिल प्रशनों का समाधान स्वामी जी अपनी सहज मेघा से कर देते थे। जी ज्यासूओं का जमावडा उनके आज-पास हमेशा लगा रहता था। प्रवचन के दौरान या प्रवचन समाप्ति के उपरांध भी कई बार ऐसा होता था कि जी ज्यासूओं की ओर से प्रशन आते रहते और स्वामी जी उन प्रशनों का संतुष्टी जनक उत्तर देते। एक बार स्वामी जी अपने प्रवचन में भगवान के नाम की महत्ता बता रहे थे। यह सुनकर एक व्यक्ती ने तरक दिया। यक्ती को अपने प्रशन का जवाब मिल गया कि अब शब्द क्रोध का सकते हैं तो प्रियवचन भी आशिरवाद और कृपा दिला सकते हैं। वस्तुता शब्द की महिमा अपरमपार है। अब प्रियवानी मर्मभेदी होती है और मधुरवानी मरहम का काम करती है। कोई ऐसा खेल खेलते हैं जिसमें सभी को मज़ा आ जाए। कचुआ और कवा बोला हाँ दोस्तों वही बैठे बैठे का खेल खेल कर बोर हो चुके हैं अब कुछ नया खेल खेलेंगे। कववे को हिरन बोली ठीक है तो तुम एक बड़े से पेड़ पर बैठकर आखें उतने में एक शिकारी वहां से गुजर रहा था तभी उसकी नजर हिरन को और कचुवे पर पड़ी शिकारी ने जैसे ही तीनों मित्रों को देखा उन्हें पकड़ने के लिए दोड़ा खत्रे का आभास होते ही हिरन और कवा रफू चक्कर हो गए यानि की वहां से भाग तभी शिकारी भोजन में कचुवे को खाने वाला है यह सुनकर हिरन और कौवे ने एक योजना बनाई कौवे ने हिरन को कहा कि जैसे ही शिकारी यहां से जब जाने लगेगा तब तुम उसके सामने जाना जब शिकारी तुम्हें देखेगा तो अपनी पोटली जमीन पर र शिकारी ने राश होकर घर लोट गया कौवे ने पोटली को महफूस जगह पर रखा और कचुवे को शिकारी की चंगुल से आजाद कर आया और तीनों मित्र आनंद से रहने लगे इससे हमें यह सीख मिलती है कि असली दोस्ताना वही जो समय पर काम आए एक किसान था जिसक किसान मरने की हालत में था तब ही किसान ने अपने दोनों बेटों को बुलाकर उनसे कहां की हमारे खेत में एक ख़जाना गड़ा हुआ है लेकिन वह किस जगह है उसकी जानकारी मुझे भी नहीं है लेकिन खोदने के बाद तुम्हें वो खजाना मिल जाएगा इतना कहकर क किसान भगवान को प्यारे हो गए खजाने की खबर सुनकर दोनों बेटों के मन में लालच आ गया और वो दोनों खेत पर चले गए और खेत को खोदने लगे खजाने के लालच में कुछ ही दिनों में पूरे खेत को खोदने के बाद कि परिश्रम ही सचा धन होता है और वो उसी तरह से अपने पिता के शब्दों का मोल भी समझ गए और अपने कामकाज में लग गए यही कहानी आज हम सब की भी है मित्रों इसी पेड की तरह हमारे माता पिता भी होते हैं जब हम छोटे होते हैं तो उनके साथ खेल कर बड़े होते हैं और बड़े होकर उन्हें छोड़कर चले जाते हैं और तभी वापस आते हैं जब हमें कोई जरूरत होती है धीरे धीरे ऐसे ही जीवन बीत जाता है हमें पेड रूपी माता-पिता की सेवा करनी चाहिए ना कि सिर्फ उनसे फाइदा लेना चाहिए इस कहानी में हमें दिखाई देता है कि उस पेड के लिए वह बच्चा बहुत महत्वपूर्ण था और वह बच्चा बार-बार जरूरत के अनुसार उस सेव के पेड का उप्योग करता था ये सब जानते हुए भी कि वह उसका केवल उप्योग ही कर रहा है इसी तरह आजकल हम भी हमारे माता-पिता का जरूरत के अनुसार उप्योग करते हैं और बड़े होने पर उने भूल जाते हैं हमें हमेशा हमारे माता-पिता की सेवा करनी चाहिए उनका सम्मान करना चाहिए और हमेशा भले ही हम कितने भी व्यस्त क्यूं ना हो उनके लिए थोड़ा समय तो भी निकलते रहना चाहिए एक समय की बात है एक बार गौतम बुध अपने शिश्यों के साथ बैठे हुए थे तभी वहाँ एक व्यक्ति आया जो बहुत क्रोध में था और गौतम बुध के पास आकर बहुत भला बुरा कहने लगा गौतम बुध के शिश्यों को बहुत गुस्सा आया वह व्यक्ति कुछ देर चिलता रहा, फिर चला गया, अगले दिन वह व्यक्ति फिर आया, और आज तो हधी कर दी उसने, आकर गौतम बुध को गाली देने लगा, गौतम बुध के शिश्यों को बहुत गुस्सा आया, परन्तु आज भी गौतम बुध एकदम शांत थे, इतन उसे लेने से मना कर दे, तो वह व्यक्ति क्या करेगा, शिश्य ने कहा, वह व्यक्ति अपना उपहार लेकर लोट जाएगा, तब गौतम बुध ने कहा, मैंने भी ऐसा ही किया, उस व्यक्ति ने मुझे उपशब्द रूपी उपहार दिया, मैंने उसे लेने से मना कर दिया मतलब उस पर कोई भी प्रत किया नहीं दी तो व्यक्ति अपने वा अफशब्द वापस लेकर लोट गया एक व्यक्ति की तीन साल की बेटी थी एक दिन उस व्यक्ति ने देखा कि उसकी बेटी उसके एक बहुत सुन्दर और महंगे गोल्ड पैकिंग पेपर से एक बॉक्स को लपेट रही थी ये देखकर उस व्यक्ति को बहुत गुस्सा आया है उसने अपनी बेटी को बहुत डाटा तुमने मेरे इतनी कीमती पेपर को बेकार कर दिया वो भी बिना किसी मतलब के तुम इसे अच्छे काम के लिए उपयोग करती तो अच्छा लगता पर तुमने एक बेकार से डिब्बे को उसमें लपेट दिया कुछ दिन बीते दिवाली का दिन आया उस व्यक्ति ने अपनी बेटी को गिफ्ट दिया बेटी ने भी वही सुन्दर सा गोल्डन बॉक्स पापा को दिया उसके पापा पहले तो उसे देखकर बहुत खुश हुए पर जैसे ही उन्होंने उस डिब्बे को खोला वह खाली था यह देखकर उस व्यक्ति ने अपनी बेटी को घूरा और कहा क्या तुम्हें इतना भी नहीं पता कि किसी को खाली डिब्बा नहीं देते लड़की कुछ देर शांत रही फिर बोली पापा ये डिब्बा खाली नहीं है मैंने इसमें बहुत सारे किस आपके लिए रखे हैं कभी-कभी आप जल्दी ऑफिस चले जाते हैं और मैं सोती रह जाती हूँ तो आप इसमें से एक किस ले जा सकते हैं बेटी की बात सुनकर उस व्यक्ति की आँख भराई एक गांफ में एक लड़का रहता था उसके घर की आर्थिक स्तिती ठीक नहीं थी उसके मन में विचार आया किसी बड़े शहर में जाकर वह नौकरी करे वह कलकत्ता गया और नौकरी ढूंडने लगा बहुत खोज के बाद उसे एक सेट के घर में नौकरी मिल गई नौकरी छेहाने रोज की थी काम था सेट को रोज 6 घंटे अख़बार और किताब पढ़कर सुनाना लड़के को नौकरी की जरूरत थी तो उसने वह नौकरी स्वीकार कर ली एक दिन की बात है लड़के को दुकान के कोने में 100 ए 100 के 8 नोट पड़े मिले उसने चुपचाप उन्हें अख़बार और किताबों से ठक दिया दूसरे दिन रुपईयों की खोजबीन हुई लड़का सुबह जब दुकान पर आया तो उससे पूछा गया लड़के ने तुरंद ही प्रसनता से रुपईये निकाल कर ग्राह को दे दिये वह बहुत ही खुश हुआ लड़के के इमानदारी से सब को बहुत प्रसनता हुई सेठ भी लड़के से बहुत खुश हुआ सेठ ने लड़के को प्रसकार देना चाहा तो लड़के ने लेने से मना कर दिया लड़के ने कहा सेठ जी में आगे पढ़ना चाहता हूँ पर पैसो के आभाव में पढ़ नहीं पा रहा आप कुछ सहयता कर दें सेठ ने लड़के की पढ़ाई का प्रबंध कर दिया लड़का बहुत मेहनत से पढ़ता गया यही लड़का आगे चलकर बहुत बढ़ा सहित्यकार बना इसका नाम था राम नरेश्ट्रिपाठी हिंदी सहित्य में इनका बहुत बढ़ा योगदान है एक रोटी की कीमत रोटी की कीमत क्यों बढ़ेगी राजा बोला इसकी चिंता तुम मत करो तुम 10 रुपे दाम कर दोगे तुम मेरे राजा होने का क्या फाइदा तुम अपना फाइदा देखो और 30 रुपे दाम कर दो अगले दिन बनिये ने रोटी का दाम बढ़ा कर 30 रुपे कर दिया शहर में हाहाकार मच गया तभी सभी जनता राजा के पास पहुंचे बोले महाराज ये बनिया अत्याचार कर रहा है पाँच की रोटी 30 में बेच रहा है राजा ने अपने सिपाहियों को बोला उस गुस्ताख बनिये को मेरे दरबार में पेश करो बनिया जैसे ही दरबार में पहुंचा राजा ने गुस्से में कहा गुस्ताख तेरिये मजाल तुने बिना मुझसे पूछे कैसे दाम बढ़ा दिया ये जनता मेरी है तुने भूखा मारना चाहता है राजा ने बनिये को आदेश दिया तुम रोटी कल से आधे दाम में बेचोगे नहीं तो तुम्हारा सर कलम कर दिया जाएगा राजा का आदेश सुनते ही पूरी जनता ने जोर से बोला महराज की जय हो महराज की जय हो महराज की जय हो जिसे मदद की जरूरत थी, उसने उसकी मदद की और बदले में वह एक इच्छा देने को तैयार हो गई मिडास की इच्छा थी कि वह जिस चीज को छुए, वह सोना बन जाए उनकी इच्छा दी गई थी, अपने घर के रास्ते में उसने चक्टानों और पौधों को छुआ और वे सोने में बदल गए जैसे ही वह घर पहुंचा, उत्सा में उसने अपनी बेटी को गले से लगा लिया, जो सोने में बदल गई थी मिडास तबाह हो गया था और उसने अपना सुस्तों, आपने आज के इस वीडियो से क्या सीखा वह मुझे आप कमेंट में बता सकते हैं इसी के साथ में उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी, तो इस वीडियो को उस इंसान को शेयर करें, जिससे यह कहानी सुनने की जरूरत है, और उसी के ठीक बात चैनल को सब्सक्राइब करें तो चलिए फिर मिलते हैं, ऐसी एक और नई वीडियो में, एक नए मैसेज के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, धन्यवाद झाल जिसे यद्वाद झाल झाल